हलो दूस्तों नमस्कार आज की वीडियो में हम जानने वाल है कि आप BU बंदिल्खन यूणिवर्शिटी जहां सी के बीए बीकॉम बीनियसी की फोर्म कैसे फिल कर सकते हैं उसके के लिए परिक्ष्या फॉम कैसी फिल कर सकते हैं उसके लिए आपको Google पर आना है और यहां पर आपको सर्च करना है बुंदिल खनी यूनिवर्सिटी जैसे आप यहां पर देख रहे हैं इसकी जो वैब साइट ऑफिस यह इसका लिंक भी में दे दूगा तो वहां से भी आप यह वैफसाइट पर आ सकते हैं यहां पर क्लूज करना है बार रिजिस्टेशन दिख रहा होगा इस पर आपको क्लिक करना है आप यहां प्र लॉगं दोगिं अब यहां पर यहां पर अगर आपके पास डिश्टेसन ऐग पासवर्थ पहले से तो ठीक है अगर नहीं है तो और यह आप यहां पर लिखा होय है फोर्गेट एक फंक रिकेत प्रकोंटम दिसंप्ट पर्दीश कर देना है अगर आपको पता नहीं हें अगर नहींड दो कर सकते है यह पे आपको अपना ID Passport जानने के लिए आपको अपना नाम लिखना है यहां पे चैने नेप जो आपको High School Intermediate की मार्कशीट में लिखा हुआ है उसके बाद यहां पर आपको Intermediate का रोलंबर भी फिल करना है जो आपका 12 का रोलंबर है उसके बाद High School यहाँ पर वह लिए उन्बर हना है इसके बाद आपको कब करते हैं यहाँ आप करते हैं यहाँ पर देख पाएंगे आपको है आपको रा मिद बीयू नंबर होता है और ध मसह Uh यहाँ आपको देखने को मिल जाता है अब हальных को आपको कपी कर लेना है लिख लेना है ताकि इसी से आप लोग- fino करेंगे तो अभी हम यहांसे लिख लitे हैं और जो है नम्बर जो है इसको हम यहीं सेड़िकर लेते हैं और पासवड है उसे हम लिख लेते हैं आपको दोनों लिख लिए नाइस की इसकी जोर ले सकते हैं फोटो ले सकते हैं ताकि आप जैसा सही समझें जैसे मैं आपको जो है प्रोब्लम ना आए तो यहां से अभी हम कॉपी कर लेते हैं भी नमबर पासवर्ड हम लिख चुके हैं और यहां से अब आपको करना है लोग करने के बाद आपको यहां पे जो है क्लिक हेयर टू लोग इन पर क्लिक करना है यहां से आप जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो आईडी है जो आपका है प्रोफाइल वह क्लिक हो जाता है ओपन हो जाता है यहां पर देख पाएंगे आपकी प्रोफाल आ गई है अभी आपको यहां पर examination और अर्ट का जो second option है इस पर आपको क्लिक करना है यहां पर आपको ध्यान रखना है जो first year वाले हैं उनको second year वाले हैं final वाले वो annual form जो first link है उस पर click करना है और बीच का link है second यह first year एरवानों को है अगर आपको वीडियो फस्ट एयर पर भी चाहिए तो मैं वह आपको अगली वीडियो बना दूँगा अभी आपको एन्यूल फॉर्म फस्ट है इस पर ही बीए बीए सी बीकॉम फस्ट सेकंड एर और फाइनल एरवानों को इसी पर करना है अब यहाँ पर हमा तो हो यहां पर यह नया जो क undoubtedly अब यहां पर देख सकते हैं आपका जो तीनों में व्युक्तर इक सब्सक्राइब आवर युह ऊप्लाइब का के है HDFC access bank मैं access click करूंगा उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर आपको देखना देख सकते हैं आपका आज चुका है रेफ्रेंस एक आएडिया चुकी है तो यहां पर आपका क्यात्र है तो हम अब कुछ भी कर सकते हम अभी यूप एइस सेलेक्ट कर लेते हैं यूप आई पर क्लिक कर के यहां पर कोई भी जोविया पर यूप आफ रहा हूं तो मैं फॉन पेपर क्लिक करूंगा यहां यहां पर डालने के बाद आपको बैरिफाइगर करके कर सक लिए सब्सक्राइब पहुँच जाएगा तो मैं उसका स्कीन रिकोर्डिंग भी आपको हैं पे करना है पे करने के बाद आप कुछ इस तरीकी का फॉर्म जो पीज दिखेगा कोई बात निया अगर यहां से आपका पेज आ रहा है तो आपको कोई घबलाना नहीं है आपका पेमेंट सकस्फुल हो है बस यहां पे अगर ऐसा आ रहा है आपको तो यहां से कुछ नहीं करना है आपको जो यहां से कट कर दिना डारेक्ट से केवल इसी पीज को कट करना है जैसे इसको पीज को कट कर देते हैं पर इसां से क्लोज कर देते हैं अब आप यहां पर देख सकते हैं अपनी फैल पर है》 आने के बाद आपको फिर से उसी पर आना है और किलिक करना है यहां पर फिर पेपीज का ऑप्शन देखने को मिलेगा तो आपको उसी पे क्लिक कर देना है आपको फिर से एक बार क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको फिर से आगे न्यूट टेप आएगा यहां से आपको प्रूसीड टूपी पर करना है के लिए एक बार फिर से यहां पर केसी और दी और यहांस अप जो आप को इस तरीके के देखने को मिले का तो अब समझे लीजी का आपका कम्प्लीट सकस्पूल हो गया है अभी आप क्या करेंगे आप फिर से जो है जाएंगे फिर से एन्यूल फॉर्म पर क्लिक करेंगे फिर से आप जो है उस पर जाएंगे तो आप यहां पर देख पाएंगे कि आपका जो है हो चुका है है complete payment complete हो जोगा है आप यहां से download receipt and download जो है payment receipt आप download कर सकते हैं और आप अपना download form कर सकते हैं यहां पे payment receipt हो जोगी है download form पर आप click करेंगे तो अब देख पाएंगे कि कैसे download विज़े form भी download हो गया है और इस तरीके से आप इसे print करके अपने customer को या आप अपना रख सकते हैं यही जो है college में जहां भी कम जो जमां होता है हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपना परिक्षा form भर सकते हैं दोस्तों अगर यह वीडियो के लिए जय हिन जय भारत